हर हर महादेव दोस्तों, आज हम मार्केट स्टाइल badam milkshake की रेसिपी तैयार करेंगे। एक बार दोस्तों आपने ये badam milkshake बना लिया, बस बार बार आप यह रेसिपी बनाएंगे, इतना टेस्टी और लाजवाब तैयार होता है। चलो फिर दोस्तों टेस्टी डिलीशियस badam milkshake बनाना स्टार्ट करते हैं। badam shake तैयार करने के लिए सबसे पहले हाई फ्लेम के ऊपर पैन रख के पैन में आधा लीटर मतलब दो ग्लास इतना फुल फैट क्रीम दूध ऐड करना है। मैंने इधर पाव ग्लास इतना दूध साइड में रखा है। अभी दूध को अच्छे से चलाते हुए हमें उबाल लेना है। अभी दोस्तों हमने 10 से 12 बादाम को अच्छे से एक घंटे के लिए पानी में सोक करके इन्हें भिगो लिया है। बाद में इसका छिलका निकाल देंगे। यह देखिए सारे बादाम छिलकर रेडी है। अभी हम इसे मिक्सर जार में ऐड कर देंगे। उसे ऐड करना है एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर, एक चम्मच इलायची पाउडर और पाव ग्लास इतना दूध जो कि हमने साइड में रखा था, इसे बारीक पीस लेंगे। यह देखिए दोस्तों इस प्रकार से बारीक प्यूरी तैयार करनी है। वैसे दूध देखिए दो मिनट के बाद उबलने लगा है। अभी इस उबलते हुए दूध में हमने तैयार की हुई प्यूरी ऐड करनी है। उसी साथ दोस्तों हम इसमें पाव कप मतलब अस्सी ग्राम इतनी शक्कर ऐड करके अच्छे से इसे मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए उबाल लेंगे। यह देखिए चटोरो फटोरो और तीन मिनट के बाद अब देख सकते हैं दूध देखिए कितना गाढ़ा और एकदम क्रीमी बन गया है। कॉर्नफ्लावर दोस्तों हमने स्लरी में ऐड किया था, इसलिए आप देख सकते हैं एकदम badam milkshake पाँच मिनट में ही रेडी हो गया है। आप चाहे तो इसे और भी गाढ़ा कर सकते हैं। अभी हम गैस बंद करके badam milkshake को पूरी तरीके से ठंडा करके सर्व कर देंगे। सो, दोस्तों कैसे लगे आपको यह रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और badam milkshake को आप अपने पसंद अनुसार ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर सकते हैं। जरूर दोस्तों रेसिपी को ट्राई कीजिए। चलो फिर दोस्तों फिर से मिलेंगे। हर हर महादेव।